सुप्रीम कोर्ट की लैंडमार्क जजमेंट्स को जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।
मान लो कोई दवाई है, वो दुनिया भर में तो बैन है, लेकिन भारत में मिल रही है। अब भारत में मिल रही है तो जिसको मिलेगी और जिसको ज़रूरत होगी या जिसको प्रिस्क्राइब किया जाएगा वो उसको लेगा। लेकिन जब आपको पता चले कि ये ये दवाई जो है दुनिया भर में बैन की गई है तो आपको कैसा लगेगा? ज़रूर एक दिमाग में क्वेश्चन तो ज़रूर आएगा कि ऐसा क्यों है कि दुनिया भर में बैन है और यहाँ हमें ये मिल रही है। ऐसा ही एक केस उन्नीस सौ सतासी में सुप्रीम कोर्ट ने डिसाइड किया, जिसमें उन्नीस सौ इक्यासी बयासी में केरला के एक एडवोकेट विंसेंट उनका नाम था, उन्होंने एक public interest litigation supreme court में दायर की और उन्होंने कहा कि भारत में जो ड्रग मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं मेनली, वो या तो अमेरिका से संबंधित है या यूरोप के देशों से संबंधित है या कुछ जापान से भी है। तो जो ये बाहर के देशों की या विदेशी कंपनियां हैं, ये भारत के लोगों को एक तरह से एक्सप्लॉइट करती हैं और ये वो दवाइयाँ भारत में जोर शोर से बेचती हैं, डिस्ट्रीब्यूट करती हैं, मैन्युफैक्चर करती हैं, जो दुनिया भर के डेवलप्ड देशों में बैन की जा चुकी हैं। और उनका ये कहना था, उन्होंने ये इस बात के थ्रू जो है स्पोर्टिंग उनका जो डॉक्यूमेंट था वो ये था कि 1974 में एक हाथी कमेटी रिपोर्ट आई थी और उसमें हाथी रिपोर्ट में ये कहा गया था कि जो विदेशी कंपनियां हैं ये भारत के लोगों को एक तरह से एक्सप्लॉइट कर रही हैं और उनके जो हेल्थ के साथ खेल रही हैं। तो उसको उन्होंने बेस बनाते हुए इस पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन को सुप्रीम कोर्ट में फाइल किया। उनका कहना ये था कि एक तो जो दवाइयाँ दुनिया भर के देशों में बंद हैं या स्पेसिफिकली वेस्टर्न कंट्रीज़ में जो बैंड हैं वो भारत में भी बैन होनी चाहिए, क्योंकि अगर पश्चिमी देशों में कोई जो ड्रग है उसको ह्यूमन बॉडी के लिए टॉक्सिक माना जा सकता है, तो वो भारत में भी वो उस व्यक्ति, जो व्यक्ति उसको लेगा उसके लिए वो टॉक्सिन ही है और उसके लिए वो टॉक्सिक है। तो एक बात तो ये थी। दूसरा ये था, उन्होंने ये भी कहा कि इसको प्रॉपर ढंग से रेगुलेशन इसका होना चाहिए और कंसल्टेटिव कमेटी का जो प्रोविज़न है उसके अनुसार ऐसी दवाइयाँ और ऐसी दवाइयाँ बेचने वाली कंपनियाँ बैन की जाए। सरकार को सुप्रीम कोर्ट ऐसी डायरेक्शन इशू करें जिसके तहत ये जो विदेशी कंपनियाँ दवाइयाँ बनाने वाली भारत के लोगों को एक्सप्लॉइट कर रही हैं ऐसा ना कर सकें, उनके हेल्थ के साथ खिलवाड़ ना कर सकें। ऐसा सब उन्होंने अपनी पिटीशन में दिया था।
इस जो केस में जो जजमेंट थी उसमें सुप्रीम कोर्ट ने बैन तो नहीं किया, ना ही उस जो टेरिटरी की तरफ मूव किया कि भाई इन कंपनियों को बैन कर दिया जाए, लेकिन उन्होंने कंसर्न ज़रूर दिखाए और उस एडवोकेट के जो एफर्ट्स थे उसको अप्रिशिएट भी किया, उसको कंपनसेशन के तौर पर पाँच हज़ार रुपये देने के लिए भी गवर्नमेंट को और हेल्थ मिनिस्ट्री को डायरेक्शन दी। लेकिन उन्होंने साथ ही ये भी कहा कि सरकार इन सब कंसर्न्स को सीरियसली ले और कंसल्टेटिव कमेटी को ये डायरेक्शन, ये जो इश्यूज हैं सब भेजें और उसके हिसाब से कंसल्टेटिव कमेटी इन मामलों में डायरेक्शन ले सकती है। सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कहा कि ह्यूमन हेल्थ जो है वो सबसे पैरामाउंट चीज़ है, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, क्योंकि अगर व्यक्ति अगर हेल्दी है तभी बाकी सब जो दुनिया भर के काम जो व्यक्ति कर सकता है वो कर सकता है। अदरवाइज़ अगर उसकी हेल्थ सही नहीं है तो वो कुछ भी सही से नहीं कर सकता। और ये देखा जाना चाहिए कि कहीं जो भारत में जो बिकने वाली जो दवाइयाँ हैं, अगर दुनिया भर के देशों में अगर वो बैन है तो वो भारत में भी ना बिकें और वो सब जो है कंसल्टेटिव कमेटी देखे। सुप्रीम कोर्ट ने खुद ने ऐसी कोई डायरेक्शन या गाइडलाइंस इश्यू नहीं की। जैसे कई मामलों में supreme court guideline let down करता है, तो इस मामले में गाइडलाइन नहीं थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि सरकार इस मामलों इन मामलों में देखे और इफेक्टिव रेगुलेशन, इफेक्टिव जो लॉ जो है लाए और इम्प्लीमेंट करे समय के हिसाब, क्योंकि जो हेल्थ इंडस्ट्री है वो एवर चेंजिंग फील्ड है और समय समय के साथ इसमें बदलाव होते रहते हैं। वैसे ही वो इंडस्ट्री में जो दवाइयाँ हैं या टेक्नोलॉजी है वो बदलती है, उसके हिसाब से सरकार भी समय समय पर जो कानून बने हुए इन व्यवस्थाओं के लिए उनको देखे और उनको अपडेट करे।